Welcome in this video. दोस्तों, जब हम अपने Windows 11 को अनसपोर्टेड पीसी में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं कि क्या ये अनसपोर्टेड होने के बावजूद भी हम Windows 11 को इंस्टॉल करते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आती है, या उसमें हो सकता है कोई बग तो नहीं है। तो इन्हीं सब क्वेश्चन का जवाब देने के लिए मैं इस वीडियो में आपके सामने हाजिर हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके जो भी डाउट होंगे वो सब क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और शेयर करने के साथ साथ अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं, आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, मैं अपने पुराने Laptop में Windows 11 को इंस्टॉल कर दिया था और इंस्टॉल करने के बाद करीब मैं छः महीने से यूज कर रहा हूँ। तो यूज करने के बाद मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस Windows 11 का आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम जो मैं अपने Laptop को Windows 11 यूज कर रहा हूँ तो उसका हम सबसे पहले सिस्टम इंफॉर्मेशन यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो सिस्टम इंफॉर्मेशन पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिस्टम मैन्युफैक्चरर HP है और मॉडल नंबर यहाँ पे HP two forty five G five notebook PC है। और इसमें जो प्रोसेसर यहाँ पे लगा है AMD Radeon R four graphics का टू मेगा हर्ट्ज़ यहाँ पे लगा है और फोर कोर्स और फोर लॉजिकल प्रोसेसर हैं। और मैंने Laptop में मैंने पूरा फिजिकल मेमोरी जो रैम है एट जी बी तक यहाँ पे हमने इंस्टॉल किया है और टोटल जो फिजिकल मेमोरी यहाँ पे यूज करने योग्य जो है यहाँ पे लगभग six point nine six G B के आसपास है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपने Laptop में पीसी हेल्थ चेक यहाँ पे मैं ओपन करके आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ कि क्या ये मेरा ये Laptop सपोर्टेड है या नहीं है। इस चीज़ को हम इस पे देखते हैं। तो पीसी हेल्थ चेक यहाँ से हम चेक करते हैं। यहाँ बटन यहाँ पे जो चेक नाउ है इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि this PC does not currently meet Windows 11 system requirements. जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ का पीसी हेल्थ चेकर है यहाँ पे शो कर रहा है कि ये प्रोसेसर यहाँ पे सपोर्टेड नहीं है, लेकिन फिर भी इस Laptop में हमारा Windows 11 रन कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा स्टार्ट मेन्यू काफ़ी स्मूथ यहाँ पे काम कर रहा है और जो कि Windows 11 में काफ़ी एक सॉफ्टनेस यहाँ पे शो कर रहा है कि Windows 11 में हमारा स्टार्ट मेन्यू काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। अब स्टार्ट मेन्यू के बाद यहाँ पे हम चेक करते हैं कि हमारा फाइल एक्सप्लोरर कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे हम फाइल एक्सप्लोरर पे हम यहाँ पे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये फाइल एक्सप्लोरर काफ़ी स्मूथली तरीके से हमारे सामने ये काम कर रहा है। जैसे कि आप this PC यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और काफ़ी बेहतरीन ढंग से हम कोई भी फोल्डर को यहाँ पे हम ओपन कर पा रहे हैं। ये विजिट यहाँ पे कैसे काम करता है, तो विजिट को यहाँ पे हम ओपन करते हैं। स्मूथली तरीके से यहाँ पे रन हो रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी स्मूथली तरीके से ये अप डाउन यहाँ पे कर सकते हैं। क्या हम टास्क बार सेटिंग में कुछ चेंजिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उस चीज़ को हम यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे पर्सनलाइजेशन यहाँ पे शो कर रहा है, इस पर हम क्लिक करते हैं। पर्सनलाइजेशन के द्वारा हम यहाँ पे कोई भी हम थीम को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, वो भी स्मूथली तरीके से। ये हमारा देखिए ये थीम भी यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे थीम भी आप अप्लाई कर चुके हैं। तो यहाँ पे हम सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक करते हैं और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे कि आप डिस्प्ले सेटिंग यहाँ पे कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे ब्राइटनेस आप बढ़ा या घटा सकते हैं। देखिए यहाँ पे कोई भी सिस्टम यहाँ पे मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे कोई भी सिस्टम यहाँ पे काम सही से नहीं कर रहा है। ये आप ब्लूटूथ डिवाइसेस को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे अकाउंट यहाँ पे चेक कर सकते हैं, टाइम एंड लैंग्वेज यहाँ पे जो भी है काफ़ी स्मूथली तरीके से इसमें रन हो रहा है, आप देख सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अपने ब्राउज़र के। तो हम यहाँ पे ब्राउज़र जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र है, इसी को मैं इस Laptop में यूज करता हूँ और जितना भी ब्राउजिंग होता है इसी के द्वारा करता हूँ। मैंने अभी तक इसमें क्रोम की कोई आवश्यकता नहीं समझी है। काफ़ी अच्छे तरीके से Windows 11 में Unsupported PC में माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र जो है ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। यहाँ पे हम माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र को यहाँ पे हम ओपन करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र यहाँ पे ओपन हो गया है। तो हम कोई भी यहाँ पे साइट हम इसे ओपन करते हैं तो सरकारी रिजल्ट ही यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कि अब सरकारी रिजल्ट यहाँ पे शो हो रहा है। यदि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कोई भी आप बैंकिंग लेन देन भी करते हैं या और कोई भी प्रोफेशनली वर्क भी करते हैं तो आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं। एसबीआई ऑनलाइन यहाँ पे साइट भी आप काफ़ी बेहतरीन तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे सामने काफ़ी बेहतरीन तरीके से ब्राउजिंग यहाँ पे हो रहा है। आप यहाँ से कोई भी साइट को ओपन कर सकते हैं बहुत ही स्मूथली तरीके से। तो इसे क्लोज कर देते हैं। अब बात करते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को क्या हम यूज कर सकते हैं, तो उससे भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे हम माइक्रोसॉफ्ट का जो स्टोर दिया गया है, क्या हम स्टोर को यूज कर पाते हैं? तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के यहाँ पे हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप देख रहे हैं कि हमारे स्क्रीन पे ये ओपन हो रहा है। क्या इसमें कोई इशू आ रहा है या नहीं आ रहा है? यहाँ पे थोड़ा नेट यहाँ पे स्लो है। ये देखिए हमारे सामने माइक्रोसॉफ्ट का जो स्टोर है, यहाँ पे भी हमारे सामने ये सब जितने भी हैं सब ये भी ओपन हो गया है और काफ़ी स्मूथली तरीके से हम इसमें से कोई भी ऐप को यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इंस्टाग्राम दिया है, व्हाट्सएप दिया है, Telegram, Prime Video for Windows, और ऐप भी यहाँ पे हम यहाँ पे देख रहे हैं। कुछ जो लोग हैं उनको बैटरी परफॉर्मेंस में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। हो सकता है वो Windows 11 का ये अनसपोर्टेड वर्जन यूज़ कर रहे हैं, तो कुछ जो ऐप होंगे वो बैटरी को कंज्यूम कर रहे हैं, तो इसके वजह से हो सकता है कि उनका बैटरी जो परफॉर्मेंस है वीक हो गया हो। और अभी तक मेरे Laptop में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है जिससे परफॉर्मेंस में कोई कमी हो, और बैटरी कंजप्शन में भी कोई इतनी बड़ी कोई इशू नहीं है। कुछ ऐप्स को हम यहाँ पे डिसेबल करके हम अपने बैटरी कंजप्शन को बैलेंस कर सकते हैं। तो उस ऐप को हम यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ये चैट है, ये इसे हम यहाँ पे डिसेबल कर सकते हैं। और ये विजिट है जो कि अनयूजफुल हो सकता है, यदि यूज़फुल है तो कोई बात नहीं है, लेकिन यदि अनयूजफुल है तो आप यहाँ से टास्क बार यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। माउस के राइट बटन क्लिक करके टास्क बार सेटिंग यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। टास्क बार सेटिंग यहाँ पे हमारे सामने ओपन हो गया है और यहाँ पे जो यहाँ पे चैट आपके सामने स्क्रीन पे दे रहा है, आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं जो कि ऑन है, तो आप यहाँ से ऑफ कर दीजिए। विजिट को भी आप यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं, तो इसे क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ पे हम टास्क मैनेजर को ओपन करते हैं और टास्क मैनेजर को यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या कुछ इसमें हो रहा है। देखिए कितना स्मूथली ये ओपन हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस समय सीपीयू जो है 25% यूज हो रहा है, मेमोरी हमारा 45% यूज हो रहा है, जीपीयू जो है यहाँ पे 50 और 60 के आसपास यहाँ पे परसेंट में यूज हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जितना भी यहाँ पे हमारा ये Laptop है काफ़ी सिंपली तरीके से काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ यहाँ पे काम कर सक-, कर रहा है। आप यहाँ पे परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं कि हमारा ये जी सीपीयू का परफॉर्मेंस है काफ़ी नॉर्मली तरीके से ये हमारा Laptop है बिहेव कर रहा है और मेमोरी को भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके बाद हम बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने ये कहा था कि जो भी अनसपोर्टेड पीसी है, यदि उसमें Laptop में जितने भी Unsupported Laptop या पीसी हैं, यदि उसमें Windows 11 को इंस्टॉल किया जाएगा तो उसमें अपडेट नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पे अपना अपडेट यहाँ पे ओपन करते हैं और यहाँ पे विंडोज़ अपडेट को यहाँ पे हम देखते हैं क्या वाकई में ऐसा है या नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी हमारे Laptop में यहाँ पे अपडेट हैं, जैसे Windows 10 में अपडेट हमें मिलता है वैसे ही अपडेट यहाँ पे हमें मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे update for Microsoft Defender antivirus है और यहाँ पे रियलटेक सेमीकंडक्टर यहाँ पे है जो कि अपडेट यहाँ पे है और पेंडिंग में है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट के कहने के बावजूद भी हमारे जो भी अनसपोर्टेड पीसी हैं या Laptop है उसमें अपडेट मिल रहा है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि Windows 11 Unsupported PC पर या Laptop आप यूज करते हैं तो काफ़ी बेहतरीन तरीके से उसमें वर्क भी आप कर सकते हैं। कुछ हमारे ऑडियंस का एक कुछ क्वेश्चन है कि क्या हम ऑफिस को इसमें अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, अपने ऑफिस में काम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को ही ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे वर्ड को यहाँ पे हम ओपन कर रहे हैं तो देखिए वर्ड भी काफ़ी स्मूथली तरीके से हमारे सामने यहाँ पे ऑन हो रहा है और यहाँ पे हम काफ़ी अच्छे और बेहतरीन तरीके से यहाँ पे हम अपने वर्ड में यहाँ पे हम काम कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या हम कोई भी वर्चुअल मशीन यहाँ पे हम रन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं Windows 11 में, क्या कोई इशू तो नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे वर्चुअल मशीन यहाँ पे ओपन करने के लिए हम यहाँ पे हम टाइप करते हैं V M ware work station pro. तो यहाँ पे हम इस ऐप को ओपन करते हैं और ऐप को ओपन करने के बाद हम यहाँ पे जो कि V M ware work station का लेटेस्ट ऐप है उस ऐप को हम देखते हैं कि क्या यहाँ पे हम रन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो इसे हम क्लोज कर देते हैं और यहाँ पे जो विंडोज़ 7 है इसे हम ओपन कर लेते हैं। जो वर्चुअल मशीन यहाँ पे इंस्टॉल्ड है तो power and this virtual machine को यहाँ पे हम ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे सामने वर्चुअल मशीन यहाँ पे रन हो रहा का और काफ़ी स्मूथली तरीके से यहाँ पे रन हो रहा है और बहुत ही कम टाइम में जो कि अनसपोर्टेड यहाँ पे पीसी है और इसका प्रोसेसर भी काफ़ी कम है, लेकिन तब भी यहाँ पे देख सकते हैं कि आप वर्चुअल मशीन को भी यहाँ पे हम काफ़ी स्मूथली तरीके से रन कर सकते हैं। हमारे सामने वर्चुअल मशीन यहाँ पे ओपन हो गया है और ओपन होने के बाद थोड़ा सा हम कुछ टेस्ट करेंगे क्या हम इस पे काम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो देखिए हमारे सामने ये वर्चुअल मशीन ये ओपन हो गया है कि जो कि हमारे सामने Windows 11 है और जो कि Unsupported Laptop में यहाँ पे हम रन कर रहे हैं और रन करने के बाद भी ये काफ़ी स्मूथली तरीके से काम कर रहा है हमारा वर्चुअल मशीन, आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि Windows 11 Unsupported PC में भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से हम यूज कर सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। दोस्तों अभी तक Windows 11 को अनसपोर्टेड पीसी में कैसे इंस्टॉल करते हैं तो आप मेरा वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर आप देख सकते हैं और अपने अनसपोर्टेड पीसी में Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हैं।